SABKA SAATH चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो गाइस आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आप एक रिटेलर भाई हो एयरटेल सिम के और आपको ये नहीं पता कि एयरटेल की सिम कैसे खोली जाती है, तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं कि आपको एयरटेल की सिम कैसे खोलनी है। और आपको ये भी नहीं पता कि बीआई की सिम कैसे खोली जाती है, यानी कि वोडाफोन आइडिया अब हो गई है बीआई की सिम। अगर आपको ये नहीं पता कि बीआई की सिम कैसे एक्टिवेट किया जाता है तो उसके लिए मैंने एक वीडियो पहले से बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहां पर जाकर देख सकते हो। आप ये वीडियो जरूर देखना। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि आपको एयरटेल की सिम कैसे खोलनी है। तो गाइस यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैंने अपना मित्रा ऐप को ओपन कर लिया है पासवर्ड डालकर, और यहाँ पे मैंने ऐड को भी ओके कर दिया है, यानी कि हट जाएगा एक बार ओके करने के बाद। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन, तो यहाँ पे मैंने ओके कर दिया है। ओके करने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट टाइप से लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको ओके करना होगा। ओके करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन शो करेंगे, यूआईडी कार्ड यानी कि आधार कार्ड और नीचे लिखा हुआ है अदर। तो गाइस अगर आप आधार कार्ड से सिम खोलते हो तो यहाँ पे आपको यूआईडी पे ओके करना होगा। अगर आपके पास कोई दूसरा डॉक्यूमेंट है, पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या फिर वोटर आईडी, तो यहाँ पे आपको अदर वाले पे ओके करना होगा और आप उससे भी सिम खोल सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास आधार कार्ड है तो यहाँ पे मैं यूआईडी कार्ड पे ओके करूंगा और मैं आपको आधार कार्ड से सिम खोलकर दिखाने वाला हूं। यहाँ पे तो मैंने यूआईडी पे ओके कर दिया है। ओके करने के बाद नीचे आपके सामने दो ऑप्शन फिर से शो करने लगे हैं। देखिए ऊपर वाले भी लिखा हुआ है आधार बेसिक बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन या फिर नीचे वाले भी लिखा हुआ है डिजिटल केवाईसी। आप दो तरीके से सिम खोल सकते हो। अगर आप फिंगर लगा के सिम खोलना चाहते हो तब यहाँ पे आपको ऊपर वाले पे ओके करना होगा। अगर आप फोटो खींचकर सिम खोलना चाहते हो तब यहाँ पे आपको नीचे वाले पे ओके करना है। तो गाइस यहाँ पे मैं फिंगर लगा के सिम खोलना चाहता हूँ तो यहाँ पे मुझे ऊपर वाले पे ओके करना होगा। तो गाइस यहाँ पे मैं ऊपर वाले पे ओके कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको चेक मार्क निशान लगाना होगा और नीचे यहाँ पे देखिए आपको आधार कार्ड का नंबर डालना होगा। जो भी कस्टमर के पास आधार कार्ड है वह यहाँ पे आपको नंबर डाल देना होगा बारह नंबर का। तो यहाँ पे मैं कस्टमर का आधार कार्ड नंबर डाल देता हूँ। उसके बाद मुझे यहाँ पे फिंगर अटैच करना होगा। तो यहाँ पे मैं कस्टमर का फिंगर भी ले लेता हूँ आधार कार्ड नंबर डालने के बाद। तो यहाँ पे मैंने आधार कार्ड नंबर डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे डिवाइस कनेक्ट कर लेता हूँ मोबाइल से और यहाँ पे मैंने ओके कर दिया है। अब मैं कस्टमर का फिंगर ले लेता हूँ यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे देखिए फिंगर अटैच हो चुका है सक्सेसफुली। फिंगर लेने के बाद थोड़ा सा नीचे करना होगा। अब यहाँ पे मुझे कस्टमर का लाइव फोटो खींचना होगा और यहाँ पे सफेद बैकग्राउंड होना चाहिए कस्टमर के पीछे। तो यहाँ पे मैं खींच लेता हूँ, लाइट जला लेता हूँ जिससे कि उसके चेहरे पर रोशनी आ जाए।
तो यहाँ पे कस्टमर को आंखें बंद करके खोलना होता है एक बार और ऑटोमेटिक एक फोटो खींची जाता है। उसके बाद यहाँ पे नीचे डन वाले बटन पे ओके कर देना होगा। ओके करने के बाद नीचे आपको करना होगा थोड़ा सा। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है फादर नेम, अगर आपके में नाम नहीं आ रहा है ऑटोमेटिक तो यहाँ पे आप डाल सकते हो। और उसके नीचे लिखा हुआ है मोबाइल नंबर, तो गाइस यहाँ पे आपको कंपलसरी नहीं है, आप डालना चाहें डाल सकते हो, अन्यथा इसे छोड़ भी सकते हो। तो यहाँ पे मैं छोड़ देता हूँ, मोबाइल नंबर नहीं डालूंगा। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है पर्सन विद डिसेबिलिटी, तो गाइस यहाँ पे आपको नो पे ही ओके करना है। अगर आपने यस पे ओके कर दिया तब ये आपकी सिम नहीं खोल पाएगी और आपको फिर से दोबारा से प्रोसेस करना होगा। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा, यहाँ पे आपको नो पे ही ओके करना है। तो यहाँ पे मैं नो पे ओके कर देता हूँ। दोस्तों उसके नीचे लिखा हुआ है कनेक्शन डिटेल, तो यहाँ पे देखिए आपके सामने लिखा हुआ है एस यू के और M N P C by N, तो यहाँ पे से आपको एक पे ओके करना होगा। तो गाइस अगर आप नया नंबर लेते हो तो यहाँ पे आपको एम एन पी पे नहीं ओके करना है, या तो आप एस यू के पे ओके करेंगे या फिर आप सी बाई एन पे ओके करेंगे। तो गाइस अगर आप एस यू के पे ओके करते हो तो वहां पे अगर आपके पास सिम जो है उस पर अगर आपके मोबाइल नंबर लिखा हुआ है, यानी कि अगर आपके पास जो भी सिम है उस पर अगर नंबर लिखा हुआ आता है तब तो यहाँ पे आप एस यू के पे ओके करेंगे। अगर आपके सिम पर नंबर नहीं लिखा हुआ है और आपको ऑनलाइन नंबर लेना है तो यहाँ पे देखिए सी बाई एन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको ओके करके आपको नंबर सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे मेरे पास नंबर नहीं लिखा हुआ है सिम पर, तो यहाँ पे मैं सी बाई एन पे ओके करूंगा और ऑनलाइन नंबर ले लूंगा। तो यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ सी बाई एन पर। तो गाइस यहाँ पे मैंने ओके कर दिया है। अब मुझे यहाँ पे सिम स्कैन वाले बटन पर ओके करना होगा और यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्लोज वाले बटन पर ओके करना होगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको एक नंबर डाल देना होगा, तो यहाँ पे मैं एक नंबर डाल देता हूँ। उसके बाद ऊपर यहाँ पे कुछ नंबर लिखने होते हैं, तो यहाँ पे मैं तीन नंबर डाल देता हूँ और यहाँ पे सर्च वाले बटन पर ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद आपके सामने बहुत सारे नंबर शो करने लगेंगे, जिसमें से आपको एक नंबर सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे आप कोई सा भी चूज कर सकते हो एक नंबर। तो यहाँ पे मैं एक नंबर सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ नीचे लिखा हुआ है नेक्स्ट, तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट वाले बटन पर ओके कर देता हूँ। और यहाँ पे दोबारा से मैंने यस I want पे ओके कर दिया है। ओके करने के बाद ये नंबर आपका सिलेक्ट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों नीचे लिखा हुआ है सिम नंबर, तो यहाँ पे आपको स्कैन वाले बटन पर ओके करना होगा। ओके करने के बाद आपको एक ब्लैंक सिम होगी जो आपके पास, जिस पे नंबर नहीं लिखा होता है, वो आपको यहाँ पे स्कैन करनी होगी। तो यहाँ पे मेरे पास सिम है ब्लैंक सिम, यानी कि मेरे पास नंबर नहीं लिखा उस सिम पर, तो मैं यहाँ पे वो सिम स्कैन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ओके कर दिया है और यहाँ पे देखिए सिम स्कैन कर लेता हूँ। और यहाँ पे स्कैन होने के बाद उसके सामने यू बना देता हूँ, कैपिटल यू. तो गाइस यहाँ पे देखिए मेरा सिम स्कैन हो चुका है। अब यहाँ पे मुझे नंबरों के आगे कैपिटल यू लिखना होगा, तो यहाँ पे मैं कैपिटल यू बना देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए यू बने डाल दिया है। और यहाँ पे देखिए एफ आर सी आपको सिलेक्ट करनी होगी, तो यहाँ पे मैं एक प्लान सिलेक्ट कर लेता हूँ, एफ आर सी दो सौ निन्यानवे रुपये वाली।
और यहाँ पे मुझे नीचे जाना होगा और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है एग्जिटिंग काउंट, तो यहाँ पे मुझे जीरो सिलेक्ट कर लेना होगा। जीरो सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मुझे नीचे जाना होगा और यहाँ पे आपको कुछ नहीं भरना है। और यहाँ पे देखिए चेक मार्क निशान लगाना होगा, तो यहाँ पे मैंने चेक मार्क निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे मुझे थोड़ा सा और नीचे करना होगा, तो यहाँ पे देखिए फिर से आपको चेक मार्क निशान लगाना होगा। तो यहाँ पे मैं चेक मार्क निशान लगा लेता हूँ दोबारा से और थोड़ा सा नीचे। अब यहाँ पे दोस्तों एजेंट का फिंगर स्कैन होगा, तो यहाँ पे मैं अपना फिंगर स्कैन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ फिंगर स्कैन वाले पे। तो यहाँ पे मैं दोबारा से डिवाइस को कनेक्ट कर लेता हूँ अपने मोबाइल से और यहाँ पे मैं अपना फिंगर ले लेता हूँ दोबारा से। तो यहाँ पे मेरी फिंगर डिवाइस कनेक्ट हो चुकी है और यहाँ पे मैंने स्कैन वाले बटन पे ओके कर दिया है। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना फिंगर लगा लिया है। फिंगर लगाने के बाद यहाँ पे दोस्तों मेरा फिंगर अटैच हो चुका है सक्सेसफुली। गाइस यहाँ पे देखिए मेरा फिंगर अटैच नहीं हुआ है, यानी कि मुझे यहाँ पे दोबारा से फिंगर अपना लगाना होगा। तो यहाँ पे मैंने ओके वाले बटन पे ओके कर दिया है। अब यहाँ पे दोबारा से स्कैन वाले बटन पे ओके कर दिया है और यहाँ पे मैं अपना फिंगर दोबारा से अटैच कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मेरा फिंगर अटैच हो चुका है सक्सेसफुली। तो गाइस यहाँ पे मुझे नीचे करना होगा और यहाँ पे नीचे लिखा हुआ सबमिट, तो यहाँ पे मैंने सबमिट वाले बटन पे भी ओके कर दिया है। तो गाइस यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली सबमिट फार्म हो चुका है। अब यहाँ पे आपकी सिम खुल चुकी है। तो गाइस यहाँ पे देखिए सिम खुलने के बाद यहाँ पे आपको कोई भी टेली वेरिफिकेशन नहीं करना होता है, क्योंकि दोस्तों ये आपने फिंगर लगा के सिम खोली है। अगर आपने फिंगर नहीं लगाया होता तो यहाँ पे आपको टेली वेरिफिकेशन करना पड़ता। तो यहाँ पे मुझे टेली वेरिफिकेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी, आपका नंबर ऐसे ही खुल जाएगा। आपको सिर्फ अपने मोबाइल में सिम ये डालनी होगी। मोबाइल में जैसे ही नेटवर्क आ जाए उसके बाद आपको एफआरसी कर देनी होगी। तो यहाँ पे अगर आप दो सौ निन्यानवे वाली एफआरसी करते हो तब यहाँ पे आपको डेढ़ जीबी का डाटा मिल जाता है अट्ठाईस दिनों के लिए। अगर आप दो सौ पैंसठ रुपये वाली एफआरसी करते हो तब यहाँ पे आपको वन जीबी का डाटा मिल जाता है अट्ठाईस दिनों के लिए।
दोस्तों अगर आप।
आपको ये दोनों एफआरसी के बारे में नहीं पता है कि आपको इसमें कितना ओटीएफ कमीशन मिलता है, तो इसके लिए मैं आपके लिए जल्दी वीडियो बनाने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। तो गाइस आशा करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो पसंद आई होगी तो एक लाइक जरूर कर देना और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए दोस्तों अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुश रहिए।